तो भाइयों और बहनों, आज Kings Eleven Punjab versus Sunrisers के मुकाबले में हमें फिर से एक बार हमारे श्री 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 rahul tewatia जी के दर्शन हो गए। वो हुए हमें nicolas Pooran के रूप में। आज nicolas Pooran जब मैदान में बैटिंग कर रहे थे तब ऐसा लग रहा था कि साक्षात साक्षात rahul tewatia जी की आत्मा उनमें समा गई हो, क्योंकि आज nicolas Pooran की जो बैटिंग हमने देखी उससे हमें rahul tewatia जी की याद आ गई। इससे पहले हमने देखा था कि राहुल जी तेवतिया में हमारे श्री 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 युवराज सिंह की आत्मा आ गई थी और वो युवराज सिंह का रिकॉर्ड तोड़ने में सिर्फ एक छक्का दूर रह गए। जैसे युवराज सिंह ने, युवराज सिंह की आत्मा ने rahul tewatia के शरीर में प्रवेश किया था दोस्तों Kings Eleven Punjab versus RR के मैच में, वैसे ही आज rahul tewatia के आत्मा ने nicolas Pooran के शरीर में प्रवेश किया और nicolas Pooran ने हर बड़े बड़े चार छक्के चढ़ दिए। देख के तो ऐसा लग रहा था दोस्तों कि आज rahul tewatia का रिकॉर्ड जो पांच सिक्सेस का ipl 2020 में बना है वो ब्रेक हो जाएगा, पर राहुल जी तेवतिया के आत्मा ने एक बॉल के लिए विश्राम ले लिया दोस्तों और जो सिक्स्थ बॉल था वो डॉट चला गया। तो टोटल ओवर में चार सिक्सेस और एक बाउंड्री आई, उससे अब्दुल समद की जो ओवर थी वो 28 रन की हो गई। जब nicolas Pooran ने अब्दुल समद को चार छक्के लगाए तब कॉटरेल के चेहरा देखने जैसा था दोस्तों। शायद शेल्डन कॉटरेल को अपना वो दिन याद आ गया जब rahul tewatia, सॉरी श्री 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 rahul tewatia ने उनको एक ही ओवर में पांच छक्के जड़े थे। nicolas Pooran ने आज सैंतीस गेंदों में सतहत्तर रन ठोक डाले दोस्तों। इसमें उनके पांच चौके और सात छक्के, बड़े-बड़े सात छक्के शामिल थे और उनका स्ट्राइक रेट 208 का रहा, जो कि श्री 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 ते, तेवतिया से भी ज़्यादा था। भले ही उनकी ये पारी किंग्स इलेवन के काम ना आ सकी और किंग्स इलेवन एज यूजुअल आज का मैच भी हार गई। तो दोस्तों आशा करते हैं कि इस ipl में ऐसे ही आत्माओं की अदला बदली होती रहे और हमें अच्छे-अच्छे मैचेस देखने मिले। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। ऐसे अच्छे-अच्छे वीडियो के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद। ओम भद्र।